Hello everyone, welcome to Lucky Education. और आज हम एक छोटा सा क्वेश्चन देखेंगे, छोटा सा टॉपिक देखेंगे, logic of deterrence. Logic of deterrence का क्या मतलब है? Class 12 की Political Science कोल्ड वार वाले चैप्टर का ये क्वेश्चन है। इसको स्टार्ट करने से पहले एक जानकारी मैं आपको देना चाहता हूं। आप सब लोगों को पता है हमारे पेपर में छोटे-छोटे क्वेश्चंस का वेटेज बहुत ज़्यादा है और स्टूडेंट्स को इन क्वेश्चंस को करने में बहुत ज़्यादा दिक्कत आती है। तो ऐसे छोटे-छोटे क्वेश्चन, जितने भी पॉसिबल क्वेश्चंस बनेंगे, मैं रेगुलरली आपको अपलोड करता रहूँगा चैनल पर, उनको आप अपनी नोटबुक में नोट कर सकते हो। और यहाँ पर इनका थोड़ा सा मैं आइडिया भी देता रहूँगा कि इसका मतलब क्या है, पूरा कॉन्सेप्ट भी क्लियर करा दूंगा। मुश्किल से 2-3 मिनट का ये वीडियो रहेगा, ठीक है। Logic of deterrence cold war से संबंधित है। और कोल्ड वार कब हुआ था पहले तो ये जान लो। कोल्ड वार आपको पता है 1945 से 1991 तक चला था कोल्ड वॉर। और कोल्ड वॉर कब हुआ था? सेकंड वर्ल्ड वॉर जब खत्म हो गया था तब हुआ था हमारा कोल्ड वॉर। कोल्ड वॉर के बाद दुनिया दो भागों में बढ़ चुकी थी, एक तरफ था यूएसए और दूसरी तरफ था यूएसएसआर। यूएसएसआर आपको पता है सोशलिस्ट कंट्री था, जबकि यूएसए एक कैपिटलिस्ट कंट्री था। इन दोनों के बीच में कोल्ड वॉर चल रहा था, <clears throat> ठीक है। ये कभी भी हॉट वॉर क्यों नहीं बना, इसके पीछे कारण है वो है logic of deterrence. तो यही अब हम समझने वाले हैं, तो ध्यान रखना। Logic of deterrence ये जो डेवलप हुआ था, ये कब डेवलप हुआ था? जब टू सुपर पावर्स आपस में एक दूसरे से फाइट कर रही थी, मगर डायरेक्टली फाइट नहीं कर रही थी, ठीक है। और इसी logic of deterrence की वजह से क्या हुआ, दोनों सुपर पावर्स कभी भी आमने सामने नहीं टकराई, मगर उनके बीच में कभी दुश्मनी नहीं खत्म हुई। लैंग्वेज क्या है, ये लैंग्वेज आपको लिख के आनी है। The logic of deterrence means when both sides have the capacity to respond against an attack and to cause so much destruction but neither can afford to initiate a war। मतलब समझना है इसको, Logic of deterrence का मतलब ये है कि यहाँ पे दो दो सुपर पावर है, एक तरफ इधर है यूएसए और दूसरी तरफ है यूएसएसआर, दोनों सुपर पावर है। दोनों के पास कैपेसिटी है कि दोनों एक दूसरे के अटैक का जवाब दे सकती है। मान लो अगर यूएसए ने यूएसएसआर पर न्यूक्लियर बॉम्ब से अटैक किया तो यूएसएसआर के पास भी कैपेसिटी है, वो भी ये इन पर न्यूक्लियर बॉम्ब से अटैक कर सकता है और दोनों को एक दूसरे को आपस में नुकसान पहुंचा सकते हैं, मगर कोई भी कोई भी अफोर्ड नहीं कर पाएगा न्यूक्लियर वॉर। आपको पता है न्यूक्लियर वॉर से कितना नुकसान होता है, है? जापान पर जब न्यू, न्यूक्लियर अटैक किया गया था 1945 में यूएसए ने किया था, तो कितने सारे लोगों को उसका नुकसान झेलना पड़ा, कितने सारे लोगों की मौत हुई, कितने सारे लोग विकलांग हो गए, आज तक उसका मतलब आ, आ, नुकसान झेल रहे हैं। तो इसलिए दोनों सुपर पावर्स को पता है कि यार मैं अगर यहाँ इन पर अटैक करूँगा तो ये मुझ पर अटैक कर देंगे, नुकसान बहुत ज़्यादा होने वाला है। इसलिए यहाँ पर ये प्रिवेंट, ये जो है logic of deterrence, ये यही होता है logic of deterrence. यहाँ पर क्या होता है, दोनों पावर्स को या दोनों ग्रुप्स को पता होता है, दोनों की कैपेसिटी पता होता है, उनको पता है कि मैं अटैक करूँगा तो वो भी मुझ पर अटैक करेंगे, तो इससे नुकसान दोनों का है, इसलिए इससे अटैक ही नहीं करते हैं यहाँ पर। यही है logic of deterrence. तो देखो, the logic of deterrence means when both sides have the capacity to respond against an attack to cause so much destruction but neither can afford to initiate war. कोई भी वॉर इसमें स्टार्ट नहीं करता है और ये वो जो लॉजिक है ये डेवलप हुआ था सेकंड वर्ल्ड वॉर के टाइम पर। इसकी वजह से कभी भी कोल्ड वॉर हॉट वॉर में कन्वर्ट नहीं हुआ, मगर इससे राइवलरी खत्म नहीं हुई, बस इतना है, ठीक है। तो यही होता है logic of deterrence, जहाँ पर मतलब लड़ाई नहीं होती है मगर दुश्मनी खत्म भी नहीं होती है। तो लड़ाई क्यों नहीं हो रही थी? क्योंकि इसमें आपको पता है यहाँ पर जो पावर्स हैं दोनों की दोनों, दोनों ग्रुप हैं, उन दोनों ने अपनी कैपेसिटी डेवलप कर ली है। एक के पास न्यूक्लियर वेपन है तो दूसरे ने भी अपने पास न्यूक्लियर वेपन इकट्ठे कर लिए। तो यहाँ पर बराबरी का जब मामला रहता है तो फिर मतलब चांसेस कम हो जाते हैं ऐसी भयंकर वाली लड़ाई होने के। तो logic of deterrence की वजह से ही cold war third world war में कन्वर्ट नहीं हुआ, तो इसके लिए हमें थैंक्स बोलना चाहिए। बहुत अच्छा मतलब ये लॉजिक है। So thank you, thank you so much, keep learning, keep enjoying and God bless you all.